साथियों, 21 सदी के भारत की एस्पिरेशन्स और एबिलिटी का प्रदर्जन करने वाले इस एक्ष्पो का लखनों में होना एक और वज़र से भी एहम है यहां से सांसद रहे भारत के पुर्वप्रधानमंत्री अटल विहारी वाजपई जी ने ही देश में डिफेंस इंडिजाइनाइजेशन का सपना देखा था और इसके लिए अनेक कदम उठाये थे उनी के विज़न पर चलते हुए भारत ने अनेक डिफेंस प्रोड़क्स के निर्मान में तेजी हासल की बीते पांच वर्सों में इसमें और ज्यादा तेजी आई है साल 2014 तक यहां सिर्फ दो सो सत्राइज डिफेंस लाइसन्स इशु किये गए थे वही बीते पांच वर्सों में ये संख्या चार सो साथ हो गई है यानि दो गुनी से भी जादा हो गई है आर्टिलिरी गन्स हो एरक्राप्ट केरियर हो फ्रिगेट हो सम्मरीन हो लाइट कॉम्बेट एरक्राप्ट हो कॉम्बेट हेलिकेप्टर हो ऐसे अनेग साजों समान आज भारत में ही बन रहे हैं साथियों आज भारत अपनी आवश्यक्ताओं के लिए आधुनिक अस्त्र सस्त्र का निर्मान तो करही रहा है ग्लोबल डिफेंस एक्सपोर्ट में भी अपना शेर बढ़ रहा है वर्ष दो हजार चौदा में भारत का डिफेंस एक्सपोर्ट लगबग दो हजार करोड रुपिये का था वहीं बीते दो साल में भारत करीब सत्रा हजार करोड डिफेंस एक्सपोर्ट कर चुका है अब हमारा लक्स ये है कि आने वाले पांच वर्ष में डिफेंस एक्सपोर्ट उसको हम पांच बिलियन डॉलर याने करीब करीब 35,000 करोड रुपिये तक बढ़ाया जाए